Hello friends, welcome back to my channel Kashish fashion club. Friends, अभी हमने कुर्ता बनाया था, पिछला वीडियो मैंने डाला था, वेलवेट की कुर्ती बनाई थी, तो उसी कुर्ती के फैब्रिक में से बचा हुआ ये फैब्रिक है जिसमें से हमने बूटियाँ निकाल ली है और हम इसकी वेलवेट की पैंट बनाने जा रहे हैं उस कुर्ती के साथ में। तो मुझे प्लेन फैब्रिक नहीं मिला था, दो तीन शॉप पर ट्राई किया था, तो मैंने उसी की बूटियाँ निकाल के और इस फैब्रिक को तैयार कर लिया पैंट के लिए। चलिए फ्रेंड्स, कटिंग करते हैं हम इसकी। तो ये मैंने, मैं पहले बैक पार्ट कट कर रही हूँ, तो बैक पार्ट कट करने के लिए मैंने ये फैब्रिक ले लिया है, इसको डबल फोल्ड कर लिया है। इसमें जो ये नीचे जो कट वर्क कर रखा है उसको हम नीचे की तरफ ही रखेंगे। मैंने इस कट वर्क को छोड़ते हुए बाकी सारी बूटियाँ इसमें से निकाल दी थी। तो चलिए फ्रेंड्स, हम इसके मार्क कर लेते हैं, मार्किंग कर लेते हैं। ये ऊपर बेल्ट के लिए मैंने तीन इंच पर निशान लगाया है। उसके बाद हमारी कमर की चौड़ाई की माप लेते हुए उसका फोर्थ करते हुए मैंने ये इसको तेरह पर निशान लगाया है, क्योंकि हम पीछे की तरफ इलास्टिक यूज करेंगे, इसलिए मैंने इसको तीन चार इंच एक्स्ट्रा रखा है। और नीचे की तरफ हम इस तरह से ग्यारह पर निशान लगाएंगे और इसको इस तरह से गोलाई का शेप दे देंगे। ये हमारे आसन की मार्किंग हो गई है। अब नीचे हम पहुँचोल के लिए भी मार्किंग कर लेते हैं। हमने ऊपर तेरह पर निशान लगाया था, तो हम नीचे भी तेरह पर एक मार्क कर देंगे। अब इसके बीचों बीच हम एक निशान लगाएंगे। उसके बाद हमें जितनी चौड़ाई के पहुँचे चाहिए उतनी चौड़ाई में दोनों तरफ से मार्किंग कर लेंगे। अब इन दोनों मार्किंग को मिला देंगे। और दूसरी तरफ वाले मार्क को भी हम ऊपर से इस तरह से मिला देंगे इसको भी। ये हमारे बैक पार्ट की मार्किंग हो गई है। अब हम इसको कट कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने बैक पार्ट को कट कर लिया है। अब हम यहाँ पे भी कट लगा देंगे दोनों तरफ, ताकि हमारी बेल्ट जो हम मोड़ेंगे वो बराबर रहे। फ्रंट वाले पार्ट को कट करने के लिए हमने बैक वाले पार्ट को उसके ऊपर रखते हुए और दो इंच कम कट कर लिया है। बैक वाला पार्ट दो इंच एक्स्ट्रा रहेगा और फ्रंट वाला पार्ट दो इंच कम रहेगा। अब हम इसको यहाँ से आसन को जोड़ देंगे, पहले बैक पार्ट वाले को और इसी तरह से फ्रंट पार्ट वाले आसन को भी जोड़ देंगे।
इस तरह से यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमने दोनों के आसन पर सिलाई लगा दी है। अब हमें क्या करना है, हम बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट दोनों को जॉइंट करेंगे। तो उसके लिए हमें ये साइड वाली जो है वो सिलाई लगानी है। यहाँ से सिलाई लगाते हुए दोनों तरफ हम इसी तरह से सिलाई लगाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने दोनों तरफ से इस पर सिलाई लगा दी है। अब हमें ये बीच वाली सिलाई लगानी है और ऊपर से हम इसकी बेल्ट को भी मोड़ देंगे। इलास्टिक बाद में डालेंगे हम, पर इसकी बेल्ट को पहले मोड़ देंगे। इस तरह से सिलाई लगा देंगे थोड़ी जगह छोड़ते हुए। यहाँ पे इलास्टिक लगाएंगे बैक साइड में।
देखिए फ्रेंड्स, हमारी पैंट बन के तैयार हो गई है। मैं बाद में इसमें इलास्टिक ऐड कर लूँगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.